हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो के माध्यम से भारतीय भारोत्तोलक saikhom mirabai Chanu के बारे में बताने जा रहा हूं, जिन्होंने हाल ही में ओलंपिक में सिल्वर मेडल जीतकर भारत का मान सम्मान बढ़ाया है। फ्रेंड्स, Tokyo Olympics 2021 के वेटलिफ्टिंग कंपटीशन में चीन की होई जिहुई ने स्वर्ण पदक जीता। वहीं पर भारतीय Weightlifter Mirabai Chanu ने 49 kg वर्ग में रजत पदक हासिल किया और इंडोनेशिया की विंडी केटिका आयास ने कांस्य पदक जीतकर तीसरा स्थान प्राप्त किया। इस प्रकार मीराबाई चानू कर्णम मल्लेश्वरी के बाद ओलंपिक में पदक जीतने वाली दूसरी भारतीय महिला बनी और रजत पदक प्राप्त करने वाली पहली भारतीय महिला बन गई। कर्णम मल्लेश्वरी ने सन 2000 में आयोजित सिडनी ओलंपिक में कांस्य पदक जीतकर भारत का गौरव बढ़ाया। वहीं पर आज Tokyo Olympics 2021 में मीराबाई चानू ने रजत पदक जीतकर भारत का पूरे विश्व में नाम बढ़ाया है। फ्रेंड्स, मीराबाई चानू का पूरा नाम saikhom mirabai Chanu है और इनका जन्म 8 अगस्त 1994 में मणिपुर में हुआ था। पिता का नाम साइखोम कृति मेटाई है और उनकी मां का नाम साइखोम ओंगबी तोम्बी लीमा है। फ्रेंड्स, मीराबाई चानू सन 2014 से नियमित रूप से 48 kg वर्ग की अंतर्राष्ट्रीय प्रतियोगिताओं में पार्टिसिपेट कर रही है। फ्रेंड्स, सन 2014 में आयोजित कॉमनवेल्थ गेम जो ग्लासगो में आयोजित किया गया था, 48 kg वर्ग में मीराबाई चानू ने रजत पदक प्राप्त किया। वहीं पर गुवाहाटी में सन 2016 में आयोजित साउथ एशियन गेम में उन्होंने स्वर्ण पदक प्राप्त किया। सन 2017 में आयोजित वर्ल्ड वेट लिफ्टिंग चैंपियनशिप में इन्होंने स्वर्ण पदक प्राप्त किया और 2018 में आयोजित कॉमनवेल्थ गेम में स्वर्ण पदक प्राप्त करके भारत का मान सम्मान बढ़ाया और आज जाकर Tokyo Olympics 2021 में रजत पदक प्राप्त करके भारत को पहला मेडल दिलाया। फ्रेंड्स, मीराबाई चानू को खेल क्षेत्र में उत्कृष्ट योगदान के लिए सन 2018 में पद्मश्री पुरस्कार और सन 2018 में ही राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार से नवाजा गया है। सो फ्रेंड्स, इस वीडियो के माध्यम से आज हम लोगों ने मीराबाई चानू से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन को प्राप्त किया, जो आने वाले किसी भी एग्ज़ाम के दृष्टिकोण से बहुत ही महत्वपूर्ण है। सो फ्रेंड्स, वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिए, साथ ही साथ ऐसे ही प्रश्नों के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।